दोस्तों, हमारी पृथ्वी विशाल होने के साथ ही अनेक अनसुलझे रहस्यों को अपने अंदर समेटे हुए है और इन्हीं रहस्यों को और अनसुलझा बनाते हैं दुनिया में मौजूद रहस्यमयी दरवाजे। जी हाँ दोस्तों, दुनिया में ऐसे कई दरवाजे हैं जिनको खोलने के लिए हमेशा मना किया गया है, क्योंकि इनमें कई ऐसे रहस्य दफन हैं जिन्हें अभी तक सुलझाया नहीं जा सका है। दोस्तों, अब हम मानव हैं तो हार कैसे मान सकते हैं? इसलिए समय समय पर इन दरवाजों के पीछे के रहस्यों को जानने की भरसक कोशिश की गई है, लेकिन इसका अंजाम मानव को अपनी जान गंवाकर चुकाना पड़ा है, जिसके चलते आज तक इन दरवाजों के पीछे की सच्चाई से पूरी दुनिया अनजान है। दोस्तों, ये सुनने में जितना मजेदार और सस्पेंस से भरा लग रहा है, उतना ही रियल लाइफ में एडवेंचरस है। दोस्तों, क्या आप लोग भी तैयार हैं हमारे साथ दुनिया के इन रहस्यमय दरवाजों के पीछे चलने के लिए? अगर हाँ तो बने रहें हमारे साथ वीडियो के अंत तक। ताजमहल का दरवाजा। दोस्तों, ये बात तो हम सभी जानते हैं कि शाहजहां ने मुमताज की याद में 1648 में ताजमहल का निर्माण करवाया था और निर्माण के साथ ही शाहजहां ने ताजमहल के नीचे कई रहस्यमयी दरवाजे बनवाए थे। कई शोधकर्ताओं का कहना है कि ताजमहल के नीचे हजार से भी ज्यादा कमरे हैं और कहा जाता है कि ताजमहल से बाहर निकलने के लिए एक गुप्त दरवाजा भी है, जिस दरवाजे से शाहजहां किले से ताजमहल पहुंचते थे, लेकिन उस रास्ते को भी शाहजहां के समय से ही बंद करवा दिया गया था। ताजमहल के नीचे के इन कमरों को ईंटों से बंद करवाया गया था, लेकिन शोधकर्ताओं का मानना है कि जिन ईंटों से ताजमहल का दरवाजा बंद किया गया है वो ईंटें ताजमहल के निर्माण के समय की नहीं है, यानी इन ईंटों को ताजमहल के निर्माण के बाद बनाया गया था, यानी इन कमरों को बनाने के पश्चात इन्हें ईंटों से ढक दिया गया। दोस्तों, शायद इन दरवाजों के पीछे कोई बड़ा खजाना हो सकता है, लेकिन कई शोधकर्ताओं की माने तो इन्हीं कमरों में से किसी एक में मुमताज की मौत के बाद उनकी कब्र को रखा गया है, जिसको सरकारी तौर पर बंद कर दिया गया है। वहीं कुछ शोधकर्ताओं का मानना है कि यहाँ पर पहले एक शिव मंदिर था, जिसके ऊपर ताजमहल का निर्माण किया गया। वहीं पुरातत्व शास्त्रियों के माने तो इन दरवाजों के पीछे कई सारे ऐतिहासिक दस्तावेज भी हो सकते हैं, जो हमारे इतिहास को बदल कर रख सकते हैं, लेकिन पुख्ता तौर पर इन दरवाजों के पीछे क्या है यह आज तक कोई नहीं जान सका है। श्री पद्मनाभन स्वामी टेम्पल। दोस्तों, यह मंदिर केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थित है। कहते हैं कि यह पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पैसों वाला हिंदू मंदिर है। आपको बता दें, यह मंदिर उस समय चर्चाओं में आया जब 2011 में सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर इसका भूमिगत कमरा खोला गया और उसके अंदर छह तहखाने थे। उनमें से पांच तहखानों को खोल दिया गया, जिसमें बहुत कीमती सोने जेवरात मिले। उस समय उस खजाने की कीमत 22 अरब डॉलर लगाई गई थी। लेकिन दोस्तों, अभी भी छठा तहखाना खुलना बाकी था, क्योंकि जब छठे तहखाने को खोला गया तब उसके अंदर एक लोहे की दीवार मिली, जिसके ऊपर दो बड़े सांपों की आकृति बनी हुई थी। तमाम कोशिशों के बावजूद भी इसका छठा तहखाना नहीं खोला जा सका। कहा जाता है कि इसे किसी सिद्ध पुरुष ने नागबंधन जैसे मंत्रों का प्रयोग करके बंद किया था, इसीलिए उतनी ही सिद्धियों के साथ इसे केवल गरुड़ मंत्र का मंत्रोच्चार करके ही खोला जा सकता है, वरना तकनीक या बल प्रयोग से इसे खोलना विनाशकारी सिद्ध हो सकता है। इसीलिए वैदिक साधना करने वाले कई साधु संतों ने इस दरवाजे को खोलने की कोशिश की, लेकिन इसे खोला नहीं जा सका। इसीलिए ये छठा तहखाना हम सबके लिए एक रहस्य बना हुआ है। इसके अंदर कितना भी बड़ा खजाना हो या ना हो, लेकिन इतना जरूर है कि यह तहखाना किसी रहस्यमयी पहेली से कम नहीं है।
कुतुब मीनार का दरवाज़ा। दोस्तों, कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1200 में करवाया था। कुतुब मीनार को निर्माण कुशलता का नायाब नमूना भी माना जाता है। कुतुब मीनार लगभग 900 वर्ष पुराना है और इसे देखने आ चुके कई लोगों ने दावा किया है कि इसके आसपास किसी के होने का एहसास होता है। रात के समय जाँच करने आए लोगों ने यहाँ पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन के दौरान इस जगह पर अनजान शक्तियों के होने का दावा किया है। और तो और दोस्तों, आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ चौरासी की बात है। उस समय कुतुब मीनार के अंदर की सीढ़ियों से ऊपर जाने दिया जाता था, लेकिन 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को एक ऐसी घटना घटी जिसके कारण कुतुब मीनार के दरवाजों को हमेशा के लिए बंद करना पड़ा। दरअसल 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी के दिन करीब 400 लोग कुतुब मीनार के अंदर गए थे और सीढ़ियों के माध्यम से इसके ऊपर चढ़ रहे थे। इनमें से ज्यादातर स्कूल के छोटे बच्चे थे। इनके अंदर की सीढ़ियां इतनी छोटी हैं कि एक समय में एक साथ ऊपर या नीचे नहीं जाया जा सकता है। इसकी अधिक ऊंचाई होने के कारण इसमें कुल 308 सीढ़ियां बनाई गई थीं। इसके अंदर रोशनी का भी कोई बाहरी स्रोत नहीं है, सिर्फ बिजली के बल्ब लगाए गए हैं। लेकिन अचानक ही बिजली चली गई, जिसके कारण अंधेरे में सभी लोग बहुत डर गए और नीचे की तरफ भागने लगे। सीढ़ियां छोटी होने के कारण जल्दी से उतरा भी नहीं जा सकता था और इस भगदड़ में तकरीबन 45 लोगों की मौत हो गई, जिसमें ज्यादातर स्कूल के बच्चे थे। तभी से कुतुब मीनार के अंदर जाना बंद कर दिया गया। इसके दरवाजे को जब भी खोलने पर विचार किया गया तब कोई ना कोई हादसा हुआ है, इसलिए इसके दरवाजों को सरकारी तौर पर हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। टेराकोटा सोल्जर्स मिस्टीरियस डोर। 300 ईसा पूर्व में चीन के शासक क्वी she Huang की मौत के बाद बहुत बड़े कब्रगाह का निर्माण किया गया। इस कब्रगाह में टेराकोटा से बने 800 सैनिकों की मूर्तियां और हजार घोड़े थे। लगभग 2000 सालों तक ये कब्र दुनिया की नजरों से छुपे रहे, लेकिन साल उन्नीस सौ चौहत्तर को जब एक किसान इसी जगह पर कुआं बनाने के लिए खुदाई कर रहा था तो उसकी नजर जमीन में दफन इस कब्रगाह पर पड़ी और चीन के इतिहास का ये बेशकीमती खजाना उनके हाथ लगा। अगले कई सालों तक पुरातत्व विभाग के लोगों ने इस जगह पर और उसके आसपास के काफी बड़े क्षेत्र में खुदाई की। इस दौरान लगभग 8000 के करीब सिपाहियों की मूर्तियां मिली, जिन्हें बहुत ही खूबसूरती और सफाई से बनाया गया था। इस खुदाई को जब और आगे बढ़ाया गया तो पता चला कि चीन के सम्राट क्विन she Huang के मौत के बाद उनके शरीर को भी यहीं दफना दिया गया था। टेराकोटा की सेना के पुतले बनाने का मुख्य उद्देश्य चीन के पहले सम्राट की कब्र को सुरक्षा देने के लिए सिपाहियों के रूप में इस्तेमाल करना था। पुरातत्व वैज्ञानिकों का मानना है कि इस कब्र के आसपास मरकरी यानी पारे की नदियां हैं, इसलिए कब्र को खोलने पर बहुत नुकसान हो सकता है और लोगों की जान भी जा सकती है, इसलिए उनकी कब्र को आज तक नहीं खोला गया है। गीजा का दरवाजा। दोस्तों, स्फिंक्स दुनिया की सबसे मशहूर मूर्ति है। मिस्र में मौजूद ये मूर्ति लगभग 4500 साल पहले बनवाई गई थी। इसे जिस क्रीचर के तौर पर बनाया गया है वो इजिप्शियन ग्रीक मिथोलॉजी से लिया गया है, जिसमें इंसान का सिर और शेर का शरीर होता है। आपको बता दें कि 70 के दशक में इस मूर्ति की मरम्मत का काम शुरू हुआ। उस समय वैज्ञानिकों को इस मूर्ति के सिर पे खाली जगह दिखाई दी।
नीचे उतरने पर वैज्ञानिकों को दो चेंबर मिले। ये चेंबर एक मज़बूत दीवार से बंद कर दिया गया था। वैज्ञानिकों ने इन चेंबर्स को खोलने की बहुत कोशिश की, लेकिन टेक्नोलॉजी की कमी के कारण इन्हें नहीं खोला जा सका। माना जाता है कि इन चेंबर्स में इतिहास से जुड़ी हुई कई बेशकीमती चीज़ें मौजूद हैं। इन चेंबर्स के अंदर प्राचीन मिस्र के बहुत सारे रहस्य भी मिल सकते हैं और साथ ही गीजा के पिरामिड के अनसुलझे रहस्यों का भी पता चल सकता है। लेकिन यहाँ की मौजूदा गवर्नमेंट ने इस पर पाबंदी लगा दी और भविष्य में कोई पिरामिड के अंदर की खोज न करे, इस पर भी पूरी तरह रोकथाम लगा दी। Banff Springs in Canada. Canada में बैंफ स्प्रिंग्स छुट्टियों में घूमने वाली सबसे अच्छी जगह है, लेकिन इस रॉयल होटल के पीछे कुछ रहस्य भी छुपे हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, Sam Mercury, the Bellman, the dancing bride और रूम 873 जैसी कई भूतिया कहानियाँ इस होटल से जुड़ी हुई हैं। आपको बता दें, इस होटल का कमरा नंबर 873 बहुत ही ज़्यादा रहस्यमयी है, जहाँ गेस्ट तो छोड़िए, किसी होटल स्टाफ को भी बिना दरवाजे वाले इस रूम में जाने की अनुमति नहीं है। जी हाँ, आपने सही सुना, इस कमरे का कोई दरवाज़ा नहीं है। आठवीं मंजिल पर मौजूद कमरा नंबर 873 रहस्यमयी तरीके से गायब है। इस कमरे के लिए कोई दरवाज़ा ही नहीं है। वहाँ आपको सिर्फ़ खाली दीवार का केवल एक बड़ा हिस्सा ही देखने को मिलेगा। इसके पीछे एक कहानी है। एक बार एक वैवाहिक कपल ने अपनी बेटी के साथ यहाँ चेक इन किया था, जिसके बाद पति पागल हो गया और खुदकुशी करने से पहले उसने अपनी बेटी और पत्नी को मार डाला। होटल वालों ने कमरे को फिर से रेनोवेट करवाया, लेकिन वहाँ उसके बाद भी गेस्ट को चीखें सुनाई देने लगी, जिसके बाद इस कमरे को सील कर दिया गया। Door to.